Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम करने वाले हैं हिन्दी शिक्षण के कुछ ऐसे बेहतर क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और आपके एग्जाम में, आपके सिलेबस में लगा हुआ है निदानात्मक शिक्षण और उपचारात्मक शिक्षण। तो उससे संबंधित हम प्रश्न आज करेंगे। किस तरीके के एग्जाम में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे ये हम देखेंगे। उपचारात्मक शिक्षण से तो हमेशा यहाँ से प्रश्न जो है वो आपके आता ही है। देखिए, एक होता है निदानात्मक शिक्षण, एक होता है उपचारात्मक शिक्षण। निदानात्मक शिक्षण होता है कि विद्यार्थी के सामने कोई भी पढ़ने के बाद कोई भी समस्या आती है तो उन कारणों की पहचान करना निदानात्मक शिक्षण है। कारणों की पहचान करने के बाद उनका उपचार करना वह क्या है, उपचारात्मक शिक्षण। तो ये तो था इंट्रोडक्शन, और आज हम प्रश्नों के माध्यम से कुछ अप्लाइड क्वेश्चन भी होंगे और हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो आप बताइएगा आपने कितने प्रश्न जो है वो हल किए। चलिए, मधुमक्खियां नृत्य द्वारा संप्रेषण करती हैं, वह कौन सा संप्रेषण है? मधुमक्खियां नृत्य द्वारा संप्रेषण करती हैं तो वह कौन सा संप्रेषण है? दृश्य है, श्रव्य है, दृश्य श्रव्य है या इनमें से कोई नहीं? तो इन सोचिए, क्योंकि आपके एग्जाम में अप्लाइड क्वेश्चन भी आते हैं। तो इसका सही आंसर है कि मधुमक्खियां जो हैं वो फूलों को देखकर आकर्षित होती हैं और संप्रेषण करती हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। उपचारात्मक शिक्षण रेमेडियल टीचिंग, इसकी सफलता किस पर निर्भर करेगी? उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर, भाषिक नियमों के ज्ञान पर, समय व अवधि पर या समस्याओं के कारण की सही पहचान पर। तो हमारे शिक्षण में निदानात्मक शिक्षण और उपचारात्मक शिक्षण, इन दोनों को हमें समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपके सभी जो भी टीचिंग एग्जाम है वहां ऐसे प्रश्न जो है वो पूछे ही जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा कि उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है समस्याओं के कारण की सही पहचान पर, क्योंकि यदि हमें कारणों की सही पहचान होगी उसके बाद ही तो हम उपचार कर पाएंगे, उसके बाद ही तो हमारा उपचारात्मक शिक्षण जो है वो सफल हो पाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, उपचारात्मक हिन्दी शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा परीक्षण प्रयुक्त किया जाता है? उपचारात्मक हिन्दी शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा परीक्षण प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा निदानात्मक परीक्षण। यदि हमें समस्याओं के बारे में जानकारी हो जाएगी, हम पहचान कर लेंगे, उसके बाद ही हम परीक्षण कर सकते हैं कौन सा, उपचारात्मक हिन्दी शिक्षण का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, उपचारात्मक शिक्षण में किस अनुदेश सामग्री का प्रयोग किया जाता है? किस अनुदेश सामग्री का प्रयोग किया जाता है? क्रमित, अभिक्रमित, काल्पनिक या इन सभी का? तो इसका सही उत्तर होगा अभिक्रमित अनुदेशन सामग्री का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से क्या एक उपचारात्मक शिक्षण का एकमात्र लक्ष्य है? फर्स्ट है बच्चों की अधिगम से संबंधित समस्याओं को हल करना, बच्चों की अधिगम से संबंधित समस्याओं को बढ़ावा देना, बच्चों की अधिगम से संबंधित समस्याओं पर ध्यान न देना या उपरोक्त सभी। तो हमें बताना है कि एक उपचारात्मक शिक्षण का यहाँ लक्ष्य कौन सा है। तो देखिए सही उत्तर होगा इसका बच्चों की अधिगम से संबंधित समस्याओं को हल करना, यही एकमात्र लक्ष्य जो है वह होता है। देखिए समस्याओं को बढ़ा देना तो ये उपचार तो नहीं होगा, ध्यान ना देना ये भी नहीं होगा, तो इस वजह से फोर्थ ऑप्शन भी रॉन्ग हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, प्रतीकवाद सिद्धांत किसे कहा जाता है? अनुकरण सिद्धांत को, निर्णय सिद्धांत को, धातु सिद्धांत को या इंगित सिद्धांत को। इसी तरीके के प्रश्न एग्जाम में आते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि हमने पढ़ा ही नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा कि प्रतीकवाद सिद्धांत कहा जाता है निर्णय सिद्धांत को। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन, मनुष्य के भावों और विचारों के पारस्परिक आदान प्रदान का माध्यम है। भाई भावों और विचारों के पारस्परिक आदान प्रदान का माध्यम क्या है? बोली है, विचार है, भाषा है या भाव है? तो बिल्कुल इसका सही आंसर आप सही सोच रहे हो, इसका आंसर होगा भाषा। भाषा के द्वारा ही मनुष्य अपने भावों विचारों को एक दूसरे के सामने व्यक्त करता है। भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक अनावश्यक है, भाई इसकी कोई जरूरत नहीं है, एकमात्र संसाधन है, साध्य है या साधन है। तो ये क्वेश्चन हमने कई बार सॉल्व किया है कि पाठ्य पुस्तक जो होती है वो एक रिसोर्स का काम करती है, यानी साधन है। बच्चों के भाषा विकास की क्रमिक प्रगति का रिकॉर्ड रखने में कौन सा सर्वाधिक सहायक है? देखिए यहाँ पर एक कीवर्ड है, क्रमिक प्रगति का रिकॉर्ड। ये लाइन जो है वो आपको मिलेगी इसके सही उत्तर के साथ। क्रमिक प्रगति का रिकॉर्ड जो है वो शिक्षक डायरी, पोर्टफोलियो, लिखित परीक्षा की उत्तर पुस्तिका या नोटबुक किसके लिए होती है? तो बिल्कुल इसका तो आंसर आप बिना देखे लगा लीजिएगा कि पोर्टफोलियो में ही क्रमिक प्रगति का रिकॉर्ड रखा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, कौन सी शिक्षण सामग्री एक दृश्य श्रव्य नहीं है? दृश्य यानी देखना और श्रव्य यानी सुनना। तो नाटक है, रेडियो है, टेलीविजन है या कंप्यूटर है, तो इनमें से हमें कौन सा नहीं है देखना है, ठीक है, जो दृश्य श्रव्य नहीं है। तो इसका उत्तर होगा रेडियो, क्योंकि रेडियो जो है वह केवल श्रव्य सामग्री है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, भाषा शिक्षण के अंतर्गत दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग होता है। तो दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग किसमें होगा? शुद्ध उच्चारण में होगा, शुद्ध लेखन में होगा, शुद्ध पढ़ने में होगा या इनमें से किसी में नहीं होगा। हमें यहाँ पर क्या देखना है? दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग हम किसमें करते हैं? देखने संबंधी सामग्री का उपयोग यह हम करते हैं लेखन में, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना किस उद्देश्य के अंतर्गत आता है? ज्ञान प्राप्त करना ज्ञानात्मक है, सृजनात्मक है, कौशलात्मक है या अभिवृत्त्यात्मक है। तो जो ब्लूम की टैक्सोनॉमी हम पढ़ते हैं वहां देखते हैं ज्ञानात्मक, कौशलात्मक और अभिवृत्तात्मक, ठीक है, इनको हम देखते हैं। उन्होंने तीन दी थी, ज्ञानात्मक, भावात्मक और अभिवृत्त्यात्मक। तो इसका सही आंसर है कि भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त करना ये ज्ञानात्मक के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, उपचारात्मक शिक्षण निम्न में से किस प्रकार का शिक्षण है? तो बताइए किस प्रकार का शिक्षण है? ये केवल एक सामान्य शिक्षण है, निम्न शिक्षण है या उत्तम शिक्षण है या किसी यह शिक्षण का प्रकार नहीं है? तो उपचारात्मक शिक्षण वो शिक्षण तो है, फोर्थ तो रॉन्ग ही हो जाता है, तो यह एक उत्तम शिक्षण है। नेक्स्ट है, क्योंकि हम सबसे पहले इसमें कारण पता करते हैं कि क्या प्रॉब्लम हुई है बच्चे को और उसके बाद उसका उपचार करते हैं। उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन करते समय आवश्यक है कक्षा शिक्षण, पर्यवेक्षित अध्ययन, स्व अनुदेशित शिक्षण या सभी। तो उपचारात्मक शिक्षण का आयोजन करते समय क्या बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है? तो जरूरी हो जाता है कि भाई कक्षा शिक्षण होनी चाहिए, पर्यवेक्षित अध्ययन होना चाहिए और स्व अनुदेशित शिक्षण भी होना चाहिए, ये सभी आवश्यक है। उपचारात्मक शिक्षण एक प्रकार का आदेशात्मक कार्य है, अनुदेशात्मक कार्य है, नकारात्मक कार्य है या धनात्मक कम अधिक ऋणात्मक कार्य है। तो इनमें से कौन सा कार्य है उपचारात्मक शिक्षण? तो इसका सही उत्तर होगा अनुदेशात्मक कार्य।